Hello to all my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। और आज मैं जो रीडिंग लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए डियर फ्रेंड्स, उसका टॉपिक नया है, लेकिन उससे पहले मैं बताना चाहूँगी कि ये GENERAL READING है और जेंडर फ्री रीडिंग है, प्लस timelessreading है। और आप जब देखेंगे तब आपसे रेजोनेट करेगी। और मेल फीमेल सभी देख सकते हैं, सबके लिए है। और इस रीडिंग का जो टॉपिक होने वाला है वो ये है कि आपके पर्सन जब आपको ऑनलाइन देखते हैं तो वो क्या सोचते हैं। बेशक जब आप कांटेक्ट में नहीं हैं, लेकिन कहीं किसी और अकाउंट से उन्होंने आपको देखा ऑनलाइन, तो क्या सोचते हैं वो आपके बारे में, देखते हैं। प्लीज़ स्पिरिट गाइड्स, प्लीज़ मेरी हेल्प करें। Please angels, please universe, please God, please spirit guides, मेरी हेल्प करें, मुझे बताएँ कि मेरे जो भी व्यूअर्स हैं यहाँ पर जो ये वीडियो देख रहे हैं, वो जब ऑनलाइन होते हैं तो उनके पर्सन क्या सोचते हैं उनको ऑनलाइन देखकर। थैंक यू, प्लीज़ बताएँ मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पर्सन उनको ऑनलाइन देखकर क्या सोचते हैं। सारे नहीं लूँगी कार्ड्स में बहुत आ रहे हैं। One minute, okay, thank you. Please बताएँ हमारे जो व्यूअर्स ये वीडियो देख रहे हैं उनके पर्सन जब उनको ऑनलाइन देखते हैं तो वो क्या सोचते हैं। Thank you, thank you. Okay, bottom of deck, king of pentacles. हम्म, तो यहाँ पर जो निकल के आए हैं कार्ड्स उनमें दो तो मेजर अरकाना है the hermit and ace of swords. तो डियर फ्रेंड्स, जब आपके पर्सन आपको ऑनलाइन देखते हैं तो वो परेशान हो जाते हैं और वो ये सोचते हैं कि आप किसी और को शायद पसंद कर रही हो या आप किसी और से बातें कर रही हो, किसी और को आप टाइम दे रही हो, और उनको लगता है कि उन्होंने जो सपने देखे हैं आपको लेकर वो सारे तहस नहस हो जाएंगे। वो आपके प्रति लॉयल हैं, लेकिन आप कहीं ना कहीं उनसे डिसलॉयल हो या आप उनके साथ लॉयल नहीं हो, ये सोचकर वो काफ़ी उदास हो जाते हैं, काफ़ी सैड हो जाते हैं और वो उनको लगता है कि सब बिखर चुका है, कुछ भी प्रॉपर नहीं है। और उनको ये भी लगता है कि ये लाइफ जो इतनी बड़ी है, इतना लंबा सफ़र जो तय करना है मुझे, मैं अपने इस पर्सन के बगैर कैसे करूँगा जिसको मैं बहुत ज़्यादा प्यार करता हूँ। क्योंकि टेन ऑफ वॉन्ड्स जो बता रहा है वो यही है कि वो इतने बर्डन में आ जाते हैं, इतनी टेंशन में आ जाते हैं कि उनको बहुत ज़्यादा डिप्रेस्ड फील होने लगता है और वो इस चीज़ को बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं कि आप सोशल मीडिया पर ऑनलाइन होकर उनसे बात ना करके किसी और से बात करो, तो वो काफ़ी ज़्यादा दुखी हो जाते हैं, काफ़ी सैड हो जाते हैं। ये है मेजर अरकाना। और वो ये चीज़ें सोचकर वो अपने हर्मिट मोड में चले जाते हैं। हो सकता है कि फिर आपसे बात नहीं करते हों, आपको किसी बात का आप अगर उनको मैसेज भी करते होगे तो आंसर नहीं देते होंगे, समटाइम्स रूडली बिहेव करते होंगे, रूठ जाते होंगे, बात नहीं करते होंगे और कहते होंगे जिससे बात कर रही थी उसी से बात करो, मैं तुमसे बात नहीं करना चाहता या करना चाहती। और वो आप पे डाउट करते हैं कि आप कहीं ना कहीं किसी के साथ इंगेज हो और अपने ही मन में दुखी होते रहते हैं। हालांकि बेशक आप ऐसे नहीं कर रहे हो, बेशक आप अपने किसी फ्रेंड से बात कर रही हो या अपने किसी फैमिली मेम्बर से बात कर रही हो, लेकिन वो ऐसा ही सोचते हैं कि आप उनको धोखा दे रहे हो और ये सोचकर वो अपने ही बने बनाए जाल में फंस जाते हैं, अपने ही दिमाग के ताने बाने में फंस जाते हैं, खुद से ही एक क्रिएट कर लेते हैं स्टोरी और उस स्टोरी में फिर सैड हो जाते हैं। और फिर उसके बाद आप लोगों में आर्ग्यूमेंट होता है, आप लोगों में आर्ग्यूमेंट होता है, झगड़े होते हैं, कहा सुनी होती है और फिर कोई भी नहीं जीतता है। वो इधर उदास हो जाते हैं, आप उधर उदास हो जाते हो और आप लेकिन उदास होने के बाद भी थोड़ा सा रो लेते हो और रोने धोने के बाद आप अपनी लाइफ में फिर से पॉपअप करते हो, फिर से आप मस्ती करते हो, खुश हो जाते हो। अपना दर्द आप दूसरों से कह लेते हो तो आप अपना बोझ हल्का कर लेते हो और आपको अंदर से थोड़ा सा लाइट फील होता है। लेकिन आपके पर्सन आपको इतना बुरा भला कहने के बाद, इतनी ज़्यादा आपको टीस देने के बाद वो किसी से कुछ कह नहीं पाते हैं, अंदर ही अंदर घुटते रहते हैं और उस हर्मिट मोड में रहते हैं, दुखी रहते हैं, अपने आप को कोसते रहते हैं। और यहाँ पर जो साइन है डियर फ्रेंड्स, मैं आपको साइन बता देती हूँ। यहाँ पर एयर साइन है और फायर साइन है, एरीज, लियो, सेजिटेरियस और लिब्रा, जेमिनाई, एक्वेरियस। और वाटर साइन भी है, कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस। अगला कार्ड है सिक्स ऑफ स्वॉर्ड्स का। तो आपके पर्सन सोचते हैं कि आपको सबसे चुरा के दूर ले जाएं, इस दुनिया से चुरा कर इसी अनजान टापू पे ले जाएं, वहाँ बस आप हो, वो हो और कोई ना हो, और वहाँ रहकर ही वो आपके साथ फैमिली ग्रो करें, आपके साथ फैमिली आगे बढ़ाएं। और वो नहीं चाहते हैं कि आप किसी को बोलो, आप किसी से बात करो, आप किसी को देखो। हालांकि वो इस चीज़ का दिखावा बहुत करते हैं आपसे कि मैं बहुत ओपन माइंड हूँ, मैं बहुत हैप्पी रहता हूँ, मैं तो खुले विचारों का हूँ या खुले विचारों की हूँ और आप किसी से भी बात करो मैं डाउट नहीं करता या डाउट नहीं करती, मैं शक नहीं करती। लेकिन कहीं ना कहीं दिल में उनके जलन ज़रूर होती है। वो आपको बेशक ना बताएं, लेकिन ये जलन इतनी होती है कि वो आपको सबसे छुपा के बंद करके रखना चाहते हैं और उनका बस नहीं है, नहीं तो वो आपको बुर्का ही पहना दें कि भाई अब <laughs> कोई भी तुमको नहीं देख पाएगा। इतना उनकी थिंकिंग रहती है, क्योंकि उनके लिए आप बहुत प्रीशियस हो, बहुत कीमती हो और आपको लेकर उड़नछू उड़नछू हो जाना चाहते हैं। <laughs> बहुत अच्छे मैसेजेस आ रहे हैं। अगला है सेवन ऑफ कप्स का। तो जब आप उनसे अपॉलोजी करती हो, आप उनको रियलिटी बताती हो, या फिर आप उनको स्क्रीनशॉट्स वगैरह कुछ सेंड करती होगी कि देखो मैं अपनी फ्रेंड से बात कर रही हूँ या अपने किसी दोस्त से बात कर रही हूँ या अपने कजिन से बात कर रही हूँ या अपनी किसी रिलेटिव से बात कर रही हूँ, तो वो इस चीज़ में दुविधा में रहते हैं कि आप सच बोल रही हो या झूठ बोल रही हो। क्योंकि सेवन ऑफ कप्स जो होते हैं ना, वो हमेशा डाउट में रखते हैं, व्यक्ति को हमेशा कंफ्यूज करके रखते हैं। तो जब आप उनको बोलती हो कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है, मैं किसी से भी बात नहीं कर रही हूँ, मैं तो बस अपनी कजिन से बात कर रही हूँ या अपनी मौसी से या किसी भी ऐसे रिलेटिव पर्सन से, तो वो आपकी बात पर भरोसा नहीं करते हैं। उनको ये लगता है कि आप कहीं ना कहीं उनको झूठ बोल रही हो और सिर्फ इसलिए कि आप दोनों का रिश्ता ख़राब ना हो इसलिए आप उस पर झूठ की चादर डाल रही हो। वो अपने दिमाग में, अपने विचारों में उलझे रहते हैं, कंफ्यूज रहते हैं, वो समझ नहीं पाते हैं कि ये रिलेशनशिप सच्चा है या झूठा है।
<clears throat> काफ़ी कोशिशें करते हैं और आपसे बातें भी करते हैं, सवाल जवाब भी करते हैं। हो सकता है कई बार आप पे डाउट भी किया हो कि नहीं तुम झूठ बोल रही हो, तुम किसी और के साथ थी, ये टाइम नहीं था, तुमने ये टाइम दिया, तुमने ये किया, तुमने वो किया, मतलब ऐसी चीज़ें बहुत सी आपके साथ होती होंगी। लेकिन वो आप जो भी सफाई देते हो उनको, आप जो भी बताते हो उस पर वो डाउटफुल ज़रूर रहते हैं। उनको इतनी जल्दी से भरोसा नहीं होता है आप पर और वो ये सोचते हैं कि मुझसे ज़्यादा बात आप किससे कर सकती हो, ऐसा कौन पर्सन है आपकी लाइफ में जो आपको मुझसे भी ज़्यादा प्यारा है और जिसके साथ आप इतना देर तक टाइम स्पेंड कर सकती हो। हो सकता है कि कभी आप ऐसा करते हो कि ऑनलाइन दिख रहे हो, व्हाट्सएप ऑन हो और आप अपने किसी काम में लग गए हो, अचानक से किसी ने बुला लिया हो, आप चले गए हो और उस पर्सन को, आपके जो पर्सन है उनको ये लग रहा हो कि आप ऑनलाइन किसी से बातें कर रही हो। तो ये चीज़ें उनके मन में बड़ा डाउट लेकर आती हैं, बड़ा कन्फ्यूज़न में रहते हैं। वो ये समझ नहीं पाते कि आप सच बोल रही हो या झूठ बोल रही हो। तो कहीं ना कहीं उनके दिल और दिमाग में ये डाउट बना हुआ है। वो क्लियर करते हैं लेकिन फिर से वो कहते हैं ना कि दिमाग जो होता है ना वो हमेशा निगेटिविटी की ओर लेके जाता है। तो वो कभी-कभी जब दिमाग से सोचते हैं ना तो उनको लगता है कि नहीं मैं सही हूँ, ये किसी और से बात करती है। और जब दिल से सोचते हैं तो सोचते हैं कि नहीं आप सही हो, मेरी पार्टनर सही है और मैं बेवजह ही उस पर डाउट करता हूँ, शक करता हूँ। तो डियर फ्रेंड्स, ये मैसेजेस थे कि जब आपके पर्सन आपको ऑनलाइन देखते हैं तो क्या सोचते हैं, उनके दिमाग में बहुत कुछ चलता है। तो आई होप कि रीडिंग आपसे रेजोनेट हुई हो, आपको पसंद आई हो। पसंद आए तो थम्स अप चिपकाइएगा। और पहली बार आप मेरे वीडियो पर हैं, आप पहली बार मेरे चैनल पर आए हैं, पहली बार वीडियोस देख रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा डियर फ्रेंड्स। और आपके कीमती समय के लिए जो आप वक्त मुझे दे रहे हैं उसके लिए मैं बहुत आभारी हूँ। Thank you so much for watching.